नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. इस बार दीपावली पर गाय के गोबर से बने दीपों से जगमग होगा रतिया शहर। इस दीपावली पर पहली बार यह प्रयोग किया गया है। इसकी प्रेरणा हरियाणा राज्य गौ सेवा आयोग से मिली है, जिसके अंतर्गत निरंतर गाय के गोबर से गौशाला में कारीगरों द्वारा उत्तम क्वालिटी के दीपों का निर्माण किया जा रहा है। क्षेत्र के लोगों का रुझान और विदेशी आइटमों की बजाय स्वदेशी आइटमों की तरफ बढ़ रहा है। इसी के अंतर्गत आजकल श्री कृष्ण गौशाला में गाय के गोबर से बने दीपों को काफी पसंद किया जा रहा है तथा लोगों का कहना है कि घर में इनके आगमन से सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा तथा इसी कारण गौशाला में उनका आर्थिक सहयोग भी पहुंचेगा। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी आईटीआई में सत्र 2020-21 के दाखिले हेतु आवेदन के लिए 5 नवंबर को दोबारा से पोर्टल खुलेगा। पोर्टल पर विद्यार्थी 16 नवंबर तक आवेदन कर सकेंगे। हालांकि नए आवेदकों को पांचवी काउंसलिंग में ही शामिल किया जाएगा। कौशल विकास एवं औद्योगिक प्रशिक्षण विभाग की ओर से चौथी व पांचवी काउंसलिंग के लिए कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। फिलहाल आईटीआई में तीसरी काउंसलिंग के आधार पर ऑनलाइन माध्यम से फीस जमा कराई जा रही है। सोमवार को तीसरी काउंसलिंग के आधार पर फीस जमा कराने का अंतिम दिन है। अब कॉलेजों में 5 नवंबर तक होंगे विद्यार्थियों के ओपन काउंसलिंग के दाखिले। ओपन काउंसलिंग की बची हुई सीटों के लिए चल रही फिजिकल काउंसलिंग अब 2 नवंबर की जगह 5 नवंबर तक होगी। उच्चतर शिक्षा विभाग ने तारीख को आगे बढ़ा दिया है। सोमवार को कॉलेजों में, शुक्रवार को फिजिकल काउंसलिंग में शामिल हुए विद्यार्थियों की मेरिट लिस्ट को चस्पाया जाएगा। जिन कॉलेजों में शुक्रवार को कम बच्चे आए थे, उन कॉलेजों में मेरिट लिस्ट को मंगलवार को लगाया जाएगा। मंगलवार को लगने वाली मेरिट लिस्ट में शुक्रवार व सोमवार के विद्यार्थियों को शामिल किया जाएगा। हरियाणा में लव जिहाद के खिलाफ बनेगा कानून। बल्लभगढ़ में छात्रा निकिता हत्याकांड के बाद लव जिहाद को लेकर कानून बनाने की उठ रही मांग के बीच हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने ट्वीट कर कहा कि हरियाणा में लव जिहाद के खिलाफ कानून बनाने पर विचार किया जा रहा है। बता दें कि इससे पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ऐलान किया था कि राज्य में लव जिहाद के खिलाफ कानून बनेगा। उन्होंने कहा कि इससे न्यायालय के आदेश का पालन भी होगा और बहन बेटियों का सम्मान भी होगा। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अपने एक फैसले में कहा था कि महज शादी के लिए धर्म परिवर्तन वैध नहीं है। कृषि कानूनों के विरोध में किसान संगठनों द्वारा 5 नवंबर को किए गए चक्का जाम के ऐलान पर हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने प्रदर्शनकारियों को चेतावनी दी है। हरियाणा दिवस के मौके पर करनाल में आयोजित खेल दिवस कार्यक्रम में पहुंचे सीएम खट्टर ने कहा कि सभी को अपनी बात रखने का अधिकार है, लेकिन कानून व्यवस्था किसानों को अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि किसान शांतिपूर्वक अपना प्रदर्शन करें, अगर कोई भी कानून व्यवस्था बिगाड़ने की कोशिश करेगा उसके खिलाफ फिर सख्ती से निपटा जाएगा। बड़ौदा उपचुनाव का प्रचार रविवार शाम छह बजे थम गया है। शाम छह बजे से जिला के सभी बॉर्डर सील कर दिए गए हैं। राजनीतिक दल अथवा चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार घर घर जाकर केवल पांच व्यक्ति ही प्रचार प्रसार कर सकेंगे। यह जानकारी उपायुक्त पूनिया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। उन्होंने कहा कि बड़ौदा उपचुनाव को शांतिपूर्वक ढंग से संपन्न करवाने के लिए सभी पुख्ता इंतजाम पूरे कर लिए गए हैं। सभी मतदाता बिना किसी दबाव, लोभ लालच एवं बिना डरे अपने मत का प्रयोग करें।
हरियाणा में तीन साल की रजिस्ट्रियों की रिपोर्ट देने में अफसरों के छूटे पसीने। हरियाणा सरकार द्वारा पिछले तीन सालों में हुई रजिस्ट्रियों की मांगी गई रिपोर्ट देने में अधिकारियों के पसीने छूटे हुए हैं। कुछ अधिकारियों ने रिपोर्ट मुख्यालय भेज दी है तो कुछ अभी रिपोर्ट तैयार नहीं होने का बहाना बनाकर सरकार से समय की मांग कर रहे हैं। जिन जिलों से सरकार के पास रिपोर्ट पहुंच गई है उनका अध्ययन शुरू किया जा चुका है। अध्ययन के बाद भ्रष्ट तहसीलदारों व नायब तहसीलदारों की पहचान कर उनके विरुद्ध निलंबन, एफआईआर और चार्जशीट की कार्रवाई संभव है। हरियाणा में छह साल तक सत्ता संभालने वाले भाजपा जजपा गठबंधन सरकार के मुखिया मनोहर लाल अगले चार सालों में प्रदेश को विकास के नए मुकाम पर ले जाना चाहते हैं। ऐसा मुकाम जो न केवल देश बल्कि दुनिया की ऊंचाइयों से भी दिखाई पड़े। मुख्यमंत्री लंबे अरसे से भ्रष्टाचार रहित व्यवस्था, सुशासन, पारदर्शी प्रशासनिक सिस्टम और समाज के अंतिम व्यक्ति तक सरकारी योजनाओं का लाभ पहुंचाने के लिए काम कर रहे हैं। उनके यह प्रयास काफी हद तक रंग भी लाए हैं, लेकिन अभी सफर रुका नहीं है। मनोहर लाल हरियाणा को ऐसा प्रदेश बनाना चाहते हैं जहाँ ऊपर से लेकर नीचे तक भ्रष्टाचार का कोई नामो निशान न रहे, हर व्यक्ति स्वस्थ रहे, हर किसी के सिर पर छत हो और हर कोई सिस्टम का अंग बनकर सरकारी योजना का वाजिब तरीके से लाभ उठाए। हरियाणा दिवस पर मीडिया ने मुख्यमंत्री मनोहर लाल से भविष्य के हरियाणा पर उनकी राय जानी तो काफी कुछ निकलकर सामने आया। इनेलो सुप्रीमो ओम प्रकाश चौटाला ने शनिवार को पार्टी उम्मीदवार के समर्थन में जनसभा में ऐलान किया कि उनकी पार्टी की सरकार बनने पर प्रदेश में बुढ़ापा पेंशन बढ़ाकर सीधे चौवन सौ रुपये मासिक कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि जनता से सेवा का मौका मिलने पर इनेलो पार्टी इतना ज्यादा विकास करेगी कि हरियाणा दूसरे राज्यों के लिए मिसाल बन जाएगा। चौटाला बड़ौदा गांव में इनेलो और आजाद समाज पार्टी द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित रैली में बोल रहे थे। छह नवंबर को होने वाले भिवानी बार के चुनाव विकसित देशों की तर्ज पर होंगे। कोविड 19 को देखते हुए भिवानी बार की चुनाव कमेटी ने यह अनूठी पहल की है। उम्मीदवार एक चैम्बर से दूसरे चैम्बर और अधिवक्ताओं के घरों तक पहुंचकर वोट की अपील करते थे। इस बार ऐसा नहीं होगा। उम्मीदवार सीधे डिबेट करेंगे और अधिवक्ताओं के समक्ष बार हित में अपना अपना पक्ष रखेंगे। बार हाल में दो नवंबर को उम्मीदवारों के बीच सीधी डिबेट होगी। इस दौरान bar counselling Punjab and Haryana की कोविड नाइन्टीन के लिए जारी एडवाइजरी का भी पूरी तरह से पालन किया जाएगा।